हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं Virad Dubey आप लोगों का स्वागत करता हूं हमारे इस यूट्यूब चैनल selection mentor में। दोस्तों आज हम लोग पढ़ेंगे current affairs 15 और 16 अप्रैल 2020 की। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकेंगे उस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे वन बाय वन। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप हमारे इस current affairs के सेशन को लगातार पसंद कर रहे होंगे। आप इस सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए दूसरे लोगों के साथ, जिससे कि उन लोगों को भी इसका बेनिफिट मिल सके। तो चलिए आज के पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो क्या है? Name the first Indian state which get ICMR approval to conduct clinical trial of plasma therapy treatment for COVID-19। तो आपको बताना है उस प्रथम भारतीय राज्य का नाम जिसने, उस प्रथम भारतीय राज्य का नाम बताइए जिसे कोविड-19 के लिए प्लाज्मा थेरेपी उपचार के लिए नैदानिक परीक्षण कराने के लिए ICMR की मंजूरी मिली है। तो आजकल ये जो थेरेपी है ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, इंपॉर्टेंट है। अगर देखा जाए प्लाज्मा थ्योरी जो है ये काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है और ये जो परमिशन मिली है वो केरला, ये राज्य है, केरला राज्य को मिली है। ठीक है, तो ये पहला भारतीय राज्य हो गया है जिसे प्लाज्मा थेरेपी का उपचार करने के लिए ICMR की कह सकते हैं कि मंजूरी मिली है। यहाँ पर ICMR का फुल फॉर्म आपको दिख रहा है। ICMR में I stand for Indian, C stand for council, M for medical and R for research, यानी Indian Council of Medical Research. इन्होंने अप्रूवल दिया है। किसे दिया हुआ है? SCTIMST, SCTIMST यानी Shri Chitra Tirunal Institute for Medical Science and Technology. ये तिरुवनंतपुरम केरला में है। तो ये केरला में है तो इसका मतलब ये हुआ कि केरला राज्य पहला राज्य है जिसको प्लाज्मा थेरेपी ट्रीटमेंट की परमिशन जो है वो ICMR की तरफ से मिली है। इसमें क्या होता है, किसी स्वस्थ जो कोविड-19 से स्वस्थ होकर के लौटने वाले किसी मरीज का प्लाज्मा जो है निकाल करके प्रेजेंट टाइम में कोविड-19 से सफरर जो होंगे उनके बॉडी में ट्रांसफर करके उससे उसको जो है बचाने का प्रयास किया जाता है। क्योंकि जो लोग कोविड-19 से सही हुए होंगे शायद उनके अंदर प्रतिरोधक क्षमता जो है वो ज़्यादा रही होगी, इस वजह से उनकी प्रतिरोधी क्षमता को रोगी के शरीर की प्रतिरोधी क्षमता बढ़ाने के लिए इस प्लाज्मा थेरेपी का प्रयोग किया जाता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। Which organisation organise break the corona chain campaign to on ground zero of various Indian states. तो आपको बताना है किस संगठन ने विभिन्न भारतीय राज्यों के ग्राउंड जीरो पर कोरोना चेन अभियान का आयोजन किया है। मतलब उस संगठन का आपको नाम बताना है। तो ये संगठन का नाम है इफ्को। इसका करेक्ट आंसर क्या है? इफ्को। ठीक है, तो इसकी डिटेल जरा देख लेते हैं एक बार क्या है। The Indian Farmers The Indian Farmers Fertiliser Cooperative यानी कि IFFCO, आपको इफ्को का फुल फॉर्म यहाँ पे पता चल जाता है, IFFCO इसका फुल फॉर्म आपको पता चल जाता है। ये क्या है? Indian farmers fertiliser cooperative. ये one of the India's biggest cooperative societies has continuously organise the social awareness campaign, जो कि लगातार जो है क्या कर रही है कि एक सोशल अवेयरनेस कैंपेन चला रही है जिसका नाम है ब्रेक the corona chain. आपको मालूम है तमाम तरीके के प्रोग्राम जो है वो ग्राउंड लेवल पर चलाए जा रहे हैं जिससे कि लोगों के अंदर जागरूकता हो कि किस तरीके से हम लोग कोरोना से बच सकते हैं, लोगों को वो प्रिवेंटिव आइडियाज़ जो है बताया जा सकें, वो प्रिकॉशनरी मेजर्स जो है वो लोगों को बताया जा सकें जिससे कि कोविड-19 से बचा जा सकता है। तो ये सब करने का काम जो है वो इफ्को कर रहा है लगातार। अगला क्वेश्चन है, name the Indian state which has launched food bank initiative with the theme help and hunger today for poor and needy people. उस भारतीय राज्य का नाम बताना है जिसने गरीब और जरूरतमंद लोगों के लिए हेल्प एंड हंगर टुडे विषय के साथ फूड बैंक की शुरुआत करी है। तो फूड बैंक की शुरुआत करने वाला ये जो राज्य है ये है मणिपुर। ये राज्य कौन सा है? मणिपुर। तो एक तरीके से अगर आप देखिए, Imphal state district administration of Manipur state government has launched the new initiative food bank. तो ये जो है मणिपुर से फूड बैंक जो है कह सकते हैं कार्यक्रम की शुरुआत करी जा रही है और इसका नाम जो है वो क्या है? Help and hunger, help and hunger today. ठीक, तो इसका नाम जो है वो हेल्प एंड हंगर टुडे के नाम से है। और इसका जो मेन एम है वो क्या है? मेन एम है कि फूड को प्रोवाइड करना किन लोगों को जो कि पुअर हैं या जो नीडी हैं, जिनको ज़रूरत है, जिनको भोजन नहीं प्राप्त हो पा रहा है, उन लोगों को भोजन प्राप्त करने की यहाँ पर ये एक बड़ी बात है जो कह सकते हैं इम्फाल गवर्नमेंट की, सॉरी मणिपुर गवर्नमेंट की तरफ से शुरुआत करी गई है कोविड-19 से निपटने के लिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, name the country which is going to host Asian boxing championship 2020 in November to December 2020। उस देश का नाम बताना है जो नवंबर 2020 में एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2020 की मेजबानी करने जा रहा है। तो ये मेजबानी भाई हमारा देश करने जा रहा है, इंडिया। ठीक है, और BFI का मतलब हो गया बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के जो डायरेक्टर हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर RK Shetty, इन्होंने ये अनाउंस किया, ये बताया है कि इंडिया जो है महिला वर्ग और पुरुष वर्ग की जो बॉक्सिंग चैंपियनशिप है 2020 की, वो नवंबर दिसंबर में कराने जा रहा है, क्योंकि उनकी उम्मीद है कि शायद नवंबर दिसंबर तक भारत जो है वो कोविड-19 से कहीं ना कहीं उभर चुका होगा, विश्व जो है इससे उभर चुका होगा। अगर ऐसा हो पाता है तो नवंबर दिसंबर 2020 तक ये ऑर्गेनाइज कराने की बात करी जाएगी। और अभी तक ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज कराया जाएगा इसका जो प्लेस है वो डिसाइड नहीं किया गया है, होस्ट सिटी जो है वो डिसाइड नहीं करी गई है। BFI इसके बारे में बाद में जानकारी देगी।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। International day of human space flight was observed annually on. मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतरराष्ट्रीय दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 12 अप्रैल को। तो आपको इसका करेक्ट आंसर मिलेगा क्या? 12 अप्रैल। और इसका जो मुख्य उद्देश्य है 12 अप्रैल को जो ये मनाया जाता है उसका जो मुख्य उद्देश्य है वो ये है, मुख्य उद्देश्य इसका ये है कि जो है लोग समझ सकें कि जो स्पेस साइंस है उसका एक वाइटल रोल है, बहुत बड़ा रोल है कह सकते हैं कि मानव जीवन में। और कह सकते हैं कि इससे क्या हो सकता है कि जो स्पेस साइंस है उसकी सहायता से बहुत सारे जो काम हैं वो मतलब लोगों के बनते हैं। जो इस टेक्नोलॉजी जो है, स्पेस साइंस जो है, टेक्नोलॉजी जो है, उसके अचीवमेंट को, उसके द्वारा होने वाले जो डेवलपमेंट हैं उसके बारे में लोगों को बताने के पर्पस से अगर देखा जाए, लोगों को अवेयर कराने के पर्पस से हर साल 12 अप्रैल को इंटरनेशनल कह सकते हैं कि ये डे मनाया जाता है। ठीक है, इंटरनेशनल डे ये हर साल मनाया जाता है, जिसका कि नाम है international day of human space flight sorry. ठीक है, तो ये आपको क्लियर हो गया होगा शायद। चलिए तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Name the first state in India which integrates Ayurveda and allopathy to boost immunity of COVID-19 patients. तो भारत में पहले राज्य का नाम बताना है जिसने कोविड-19 रोगियों की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए आयुर्वेद और एलोपैथी को एकीकृत करने की बात करी है। तो मतलब मिक्स करके अगर आयुर्वेदिक और एलोपैथिक मिक्स करके मेडिसिन डेवलप करेंगे जिससे कि जो कोविड-19 के जो रोगी हैं उनमें प्रतिरोधक क्षमता बढ़ सके। आपको मालूम होना चाहिए कि कोविड-19 से लड़ने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपकी बॉडी की जो इम्यून सिस्टम है वो स्ट्रांग होगा। जितना स्ट्रांग हो उतना आप बचे रहेंगे। तो ऐसा करने वाला जो पहला राज्य है वो है गोवा। ठीक है, तो ये पहला राज्य कौन सा है? गोवा। और इसका अनाउंसमेंट जो है वो गोवा के चीफ मिनिस्टर ने किया। तो गोवा के चीफ मिनिस्टर का नाम है प्रमोद सावंत। यहाँ पर आपको ये नाम भी ध्यान रखना है, प्रमोद सावंत जी का। ठीक है, प्रमोद सावंत गोवा के चीफ मिनिस्टर हैं। और इन्होंने कह सकते हैं कि अनाउंस किया हुआ है कि ये गोवा जो है वो क्या करने जा रहा है, एलोपैथी और आयुर्वेदिक मिक्सचर को लेकर के कह सकते हैं दोनों की सहायता से कोविड-19 पेशेंट के अंदर एक ऐसी कह सकते हैं कि एक ऐसी मेडिसिन डेवलप करेगा जिससे कि उनका इम्यून सिस्टम जो है वो स्ट्रांग होगा। Name the Bollywood actress who has been appointed as the brand ambassador for JBL campaign titled Live It Real, Live It Real, Live It Raw. Bollywood अभिनेत्री का नाम बताना है जिसे live it real live it raw शीर्षक से के JBL अभियान का ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। तो ये ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है आलिया भट्ट को। ठीक है, ये माफ कीजिएगा सारा अली खान को चुना गया है, आलिया भट्ट नहीं है। इसके सही आंसर है सारा अली खान, फिफ्थ आंसर है इसका। और सारा अली खान जो है उनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया JBL का। JBL का फुल फॉर्म आप यहाँ से देख सकते हैं, जेम्स बुल लेंसिंग, ठीक है, जेम्स बुल लेंसिंग, ये यहाँ पर आपको फुल फॉर्म देखने को मिलेगा। बॉलीवुड अभिनेत्री जो सारा अली खान है वो इसकी ब्रांड एम्बेसडर बनी हुई है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लिखा है central bank of which country has bought 1.01 stake in HDFC bank. किस देश के सेंट्रल बैंक ने HDFC bank में 0.01% की हिस्सेदारी खरीदी है? तो ये चाइना का सेंट्रल बैंक है और चाइना के सेंट्रल बैंक का नाम है CPBC, यानी Chinese people bank of India, ठीक है। तो आपको पीपल बैंक्स ऑफ चाइना के बारे में यहाँ पर पता होना चाहिए कि उन्होंने क्या किया है, HDFC के 0.01% मतलब कह सकते हैं कि जो स्टेक है उसको खरीदा है। पहले 0.8% था, उससे बढ़ा करके अब 0.01 स्टेक कर दिया गया है। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो चाइना के पास यहाँ पे लिखा है with this now China central bank holds 1,74,92,909 crore equity shares in HDFC limited. तो ये आपको एक अमाउंट ध्यान रखना है कि 1.74 करोड़ का जो इक्विटी है वो अब चाइना की सेंट्रल बैंक HDFC में स्टेक करेगी, उसके स्टेक को होल्ड करेगी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है in how many phases census of India 2021 will be conducted. ये जिसकी घोषणा जो है मार्च 1920 में की गई थी। तो भारत 2020-21 में कितने चरणों में आयोजित, 20-21 की जो जनगणना है वो कितने चरणों में आयोजित करेगा, सेंसस जो है वो कितने चरणों में आयोजित करेगा? तो ये सेंसस आयोजित होगा दो चरणों में, ठीक है। ये सेंसस जो है वो दो चरणों में आयोजित होगा, जिसमें से जो फर्स्ट फेज है वो आपका अगले महीने से शायद शुरू हो जाएगा, अगले महीने से शुरू होकर के 30 सितंबर तक चलेगा। नेक्स्ट फेज इसके बाद डिसाइड किया जाएगा, ठीक है। तो दो चरणों में ये सेंसस होने की संभावना है। What is the real inflation rate for the month of March 2020 in India's as per data of National Statistical Office यानी NSO, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय NSO के आंकड़ों के अनुसार भारत में मार्च 2020 तक के लिए खुदरा मुद्रास्फीति दर क्या होगी? तो खुदरा की मुद्रास्फीति दर हो जाएगी 5.9%, ठीक है। तो फरवरी 2020 की तुलना में अगर देखा जाए तो फरवरी 2020 के 6.58% की तुलना में अब जो है ये मार्च में 5.91 हो जाएगी, 5.91% हो जाएगी। इस प्रकार से देखा जाए तो इन्फ्लेशन रेट काफ़ी गिर जाएगी इस तरीके से देखा जाए। और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि जो कह सकते हैं किचन एसेंशियल्स जो हैं, यानी कि रसोई में जो ज़रूरत वाली जो चीज़ें होती हैं वो काफ़ी काफ़ी कम जो है, मतलब उनमें जो है किस तरीके से देखा जा सकता है कि ये जो प्राइस है, जो एसेंशियल किचन के एसेंशियल्स के जो प्राइजेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट हो रहे हैं। रीज़न बिहाइंड वही कोविड-19 आपको मालूम ही है, ठीक है।
तो ये सब चीज़ें जो हैं मार्केट पे असर डाल रही हैं इस तरीके से। अगला क्वेश्चन है, which edition of Siachen Day was observed by Indian Army on April 13, 2020? 13 अप्रैल 2020 को भारतीय सेना द्वारा सियाचिन दिवस का कौन सा संस्करण मनाया गया या देखा गया? तो ये जो है 36वां संस्करण है, यानी 36th addition जो है वो सियाचिन डे के रूप में मनाया गया है इंडियन आर्मी के द्वारा 13 अप्रैल को, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। वास्तविक रूप में देखा जाए तो ये जो इंडियन आर्मी है ये वर्ल्ड की सबसे हाईएस्ट कह सकते हैं कि कैंप पर स्थित है ये सियाचिन आर्मी, और इसका जो कह सकते हैं क्रॉप्स का हेडक्वार्टर है ये लेह में है, जिसका बेस कैंप जो है वो आपका सियाचिन में होता है। और ये लोग लगातार विपरीत परिस्थितियों में यहाँ के जो सैनिक हैं वो हमारी रक्षा करने के लिए वहाँ पर जुटे रहते हैं। तो डेट आपको याद रखनी है 13 अप्रैल, एक तो ये डेट याद रखनी है, और ये इसका जो एडिशन है ये 36th addition है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the theme of International Children's Book Day 2020 which was observed on April 2? बच्चों के अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक दिवस 2020 के लिए थीम क्या है जो 2 अप्रैल को मनाई गई थी? यानी 2 अप्रैल को मनाए जाने वाले अंतर्राष्ट्रीय पुस्तक दिवस 2020 के लिए थीम क्या थी? तो ये जो थीम थी ये है अ हंगर फॉर वर्ड्स, ठीक है। इसकी थीम क्या है? अ हंगर फॉर वर्ड्स, जिससे कि बच्चे जो हैं वो उनको उनका अटेंशन जो है वो खींचा जा सके किताबों की तरफ, जिससे कि वो किताबों से पुस्तकों से प्यार कर सके। तो ये जो है आपका जो थीम है इसकी थीम थी a hunger for words, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the US is to sell Harpoon air launch anti ship missile and Mark 54 light weight torpedoes worth how much rupees to India या how much amount to India? America Bharat में कितने अमाउंट के हार्पून एयर लॉन्च की गई एंटी शिप मिसाइल और मार्क 54 लाइट वेट टॉर्पीडो को बेचेगा? तो इसका जो अमाउंट है that is 155 million US dollar, ठीक है। तो यूएस जो है वो 155 मिलियन यूएस डॉलर में ये भारत को बेचेगा, जिससे भारत की जो कह सकते हैं सैन्य शक्ति है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथन होगी, बढ़ेगी, और जो आप आसपास के जो दुश्मन हैं उनके ऊपर इसका असर पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है, which ministry has launched Dekho Apna Desh webinar series during the lockdown due to COVID-19? तो किस मंत्रालय ने कोविड-19 के कारण लॉकडाउन के दौरान देखो अपना देश के वेबिनार श्रृंखला का शुभारंभ किया है? तो ये शुभारंभ किया गया मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की तरफ से, ठीक है। हालांकि ये काफ़ी मतलब देख सकते हैं कि कहीं घूमने फिरने की तो वो है नहीं, लेकिन इस बहाने आप अपने टूरिज्म के बारे में अच्छी तरीके से जान सकते हैं। लिखा था Ministry of Tourism has launch is Dekho Apna Desh webinar series to provide information on many Destinations and details and expenses of the culture and heritage for our incredible India. तो आप बैठे बैठे जानकारी तो एटलीस्ट ले ही सकते हैं इसकी, जिससे कि जब ये आपका लॉकडाउन खुलेगा तो फिर आप घूमने फिरने जाइएगा, ठीक है। तो ये डिपार्टमेंट कौन सा है? मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ये डिपार्टमेंट जो है वो आपका मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, माफ कीजिएगा ये अंतिम क्वेश्चन था, ठीक है, हमारे इस आज की सीरीज का। तो उम्मीद करते हैं कि आज की ये सीरीज आपको पसंद आई होगी। आपको अगर इस सीरीज पसंद आई है तो आप इसे प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए, और यदि किसी क्वेश्चन से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में आप क्वेरी करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस सीरीज को पसंद करेंगे और लोगों के साथ शेयर भी करेंगे। Thank you and have a good day ahead.